हेलो फ्रेंड्स, बात करेंगे जवान के lifetime collection के बारे में, बजट के बारे में। तो दोस्तों, जवान का बजट तकरीबन 300 करोड़ के आसपास था, यानी 300 करोड़ रुपए के बजट में बनी ये फिल्म ने तकरीबन 1148 करोड़ रुपए का व्यापार किया था। एक सौ उनतीस करोड़ रुपए इसने पहले दिन कमाए थे पूरे वर्ल्ड में। भारत में कई भाषाओं को मिलाकर के ये फिल्म रिलीज हुई थी। एटली ने इसको निर्देशित किया था। एटली इससे पहले विजय की कई बड़ी फिल्में जैसे कि बिगिल फिल्म, बिगिल जैसी फिल्म बना चुके हैं, तो उन्होंने Shahrukh Khan के साथ बनाने का फैसला लिया और वो फैसला एकदम सही साबित हुआ। भारत भर में इसने कमाई के मामले में सुनामी ला दी थी, तो दुनिया भर में इसने छप्पर फाड़ की कमाई करी। तकरीबन सात सौ इकसठ दशमलव अट्ठानबे करोड़ रुपए इसने भारत के अंदर कमाए और दुनिया भर में, मतलब बाहर की भाषा देशों में, बाहर की भाषाओं में डब होकर के तीन सौ छियासी दशमलव चौंतीस करोड़ रुपए का व्यापार किया था। जी हाँ दोस्तों, अगर हम इसके हिंदुस्तान में पहले दिन की ओपनिंग की बात करें तो करीबन पचहत्तर करोड़ रुपए से ये अपने आप को, इसने अपने आप को खोला था। पचहत्तर करोड़ रुपए की पहले दिन की ओपनिंग ली थी, जिसमें से पैंसठ करोड़ रुपए इसने अकेले हिंदी से कमाए थे। इसके अलावा तमिल में तकरीबन पाँच दशमलव पाँच करोड़ और तेलुगु में चार करोड़ रुपए कमाए थे। यानी कि तीन भाषाओं का जो कलेक्शन था पहले दिन का वो पचहत्तर करोड़ रुपए था। Shahrukh Khan के साथ इसमें कमाल के साउथ के अभिनेता, यूँ कहे पूरे भारत के बहुत अच्छे अभिनेता विजय सेतुपति भी नज़र आए थे।